अनावरम दौस्तों ये जो आज देख रहे हैं आप ये सह गाओं जो बिवानी जिले में पढ़ता है वहाँ पर बाबा आजत पीर का मंदिर है इस मंदिर में बाबा आजत पीर शिला रूप में विराजमान है इस मंदिर की खासियत पर मुखताएं यह है कि यहां पर जैसे अगर किसी के पसूँ में कोई तकलीफ हो बिमारी हो तो उसका दूद यहां चड़ा जाता है तथा अन्य परकार के जो भी किसी परकार के मन आशानती या अन्य कोई दर्द तकलीफ की बात है तो यहां आने से संती मिलती है यहां पर हमने लोगों से बात करी उन्होंने बताया कि बाबा आज़त पीर सदा अपना सिरुवाद आसपास के लाके के लोगों के उपर बनाये रखते हैं और बड़ा ही आस्थागा के अंदर आज के दिन में सहे गाओं का ये बाबा आज़त पीर मंदीर बड़ा भव्य मंदीर बनाया हुआ है और साथ में यहां पर महिंत जी भी विराजमान हैं और लगातार लोग यहां पर अपनी सर्दा के साथ यहां पहुंचते हैं और सर्दा जैसी भी लोगों के अंदर उसी परकार से बाबा जी भी अपना सिर्वाद बनाये रखते हैं और पस्वों को ठीक करने के लिए तथा अन्य परकार की जो बिमारियां हैं वो यहां आने से दूर हो जाती हैं तो देखिए बाबा आजद पिर मंदिर की यह जल्कियां झार को ही जाती हैं व्गों के लिए टल के लिएफ यह जचित व मंदिर को जाती हैं जाती हैं जाती हैं स्वों कि अभी हैं हैं झाø कर दो सकती है झाल झाल